जैस याराम दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस चानल लड़ो कोपाल के भक्त में आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगे कि हम लड़ो कोपाल जी को गर्मियों में शयन की सेवा किस प्रकार से करा सकते हैं गर्मियों में ये सेवा बहुत जरूरी है क्योंकि दिन भर में लड़ो कुपाल जी ने जो भी पोशाग धारन करी है जो भी आभूशन इत्यादी धारन करे हैं उसे धारन करते करते वो दिन भर में ठक जाते हैं तो ऐसे में रात्री के समय में शायन सेवा करवानी बहुत जर हम उनके साथ उनकी बासुरी भी नहीं रखेंगे यहां जब हम शैन सिवा रातरी में करवाएंगे क्योंकि ऐसा कहते हैं कि लड़ो गोपाल जी के साथ अगर उनकी बासुरी साथ में रख दी जाए तो वो रातरी भर बासुरी के साथ खेलते रहते हैं और शैन नहीं करते हैं तो ऐसे में बासुरी को उनसे थोड़ा सा दूर कर देंगे और अब हम उनकी पोशाग भी यहां बदल देंगे जो भी आराम दायक पोशाग है जिसमें वो आराम से शैन कर सकें ऐसी पोशाक हम उन्हें धारंड करवा देंगे तो ये देखे यहां मैंने उनकी सभी वस्तर निकाल कर एक तरफ रख दिया है अब मैंने कौटन में यहां पर लिया है थोड़ा सा गुलाब जल और ये जो है मैं उनकी पूरे शरीर पर थोड़ा थोड़ा सा हलके हलके हाथों से मल दूँगे इससे क्या होगा कि उन्हें जो भी दिन भर में कश्ट हुआ है वस्तरों से या आभूशन से इस गुलाब जल की सहायता से उन्हें बहुत जादा धंड़क महसूस होगी और वो अराम से शैन कर पाएंगे तो हम इस प्रकार हलके हलके हाथों से उनके पूरे शरीर पर गुलाब जल को मल देंगे अब जो है हम क्या करेंगे लट्डू गोपाल जी को अराम दायक कपड़े पहना देंगे तो यहाँ मैंने कुर्टा पजामा लिया है मैं इसे ही लट्डू गोपाल जी को धारन करवाती हूं रात्री के समय में और मेरे पास यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा तकी भी है जो कि मैं रख दूँगी यहाँ पर ताकि हमारे लट्डू गोपाल जी जो है वो अपने बिस्तर से नीचे न गिरें तो हमें चारों ओर से उन्हें तक्यों की सहायता से सपोर्ट भी देनी चाहिए अब जो है हम लट्डू कोपाल जी को पहना देंगे उनका कुर्टा पजामा जिससे उन्हें आराम मिलेगा उन्हें बिल्कुल भी कष्ट नहीं होगा तो इसके बाद हम लट्डू गोपाल जी को लेटा देंगे और लेटाने के बाद हम उन्हें थपकी जरूर देखेंगे यह देखें लट्डू गोपाल जी नाइट ड्रेस बहन कर कितने प्रसन है कितने खुश है उन्हें कितना आराम महसूस हो रहा है तो देखे हमने यहाँ लट्डू को पाल जी को लिटा दिया है इस प्रकार से हम उन्हें लिटा देंगे और हम उनसे कहेंगे कि आप कुछ समय के लिए विश्राम कर लें वैसे तो वो भगवान है वो विश्राम कर नहीं सकते हैं लेकिन फिर भी वो बालक रूप में हैं तो हमारा यह फर्ज बनता है कि हम उनसे कहें कि वो विश्राम कर लें और इसके बाद जो है आप जहां पर भी लट्डू को पाल जी को सुला रहे हैं वहाँ पर फैन जरूर अन करें अगर आप फैन अन नहीं कर सकते हैं तो इस प्रकार का कोई फैन ले लें जो कि आज कल मार्केट में बहुत मिलते हैं यह जो फैन है यह चार्जर से चलता है यानि कि मैं इसे सुभा चार्ज कर लेती हूँ और यह रात्री भर चलता है इस प्रकार के कूलर वगेरा सब मिलते हैं तो अब उनमें से कोई भी फैन जो है लट्डू कोपाल जी के लिए ले सकते हैं साथ ही हम एक शीट भी रखतेंगे कि अगर फैन चलते वे उन्हें ठन लगी तो वो उस शीट को ले सकें और इसके साथ ही हम एक लोटा यहां जल भी जरूर से रखेंगे कि अगर रातरी में लट्डू कोपाल जी को प्यास लगी तो वो पानी भी पी सकें तो इस प्रकार से हम लट्डू कोपाल जी की शयन सेवा करवाएंगे तो उमीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी साथी चानल पर नए है तो सब्सक्राइब करना बिल्कोल भी न भूलेगा ताकि मैं इसी तरहां की वीडियो आप तक लाती रहूं तो अभी के लिए जय माता दी जय श्री राम